नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं Shivratri special photo editing. So guys चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसी बात पे फटाफट से लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। सो गाइस यहाँ पे आपको सबसे पहले तो इस वाले बैकग्राउंड को लेके आना है अपने पिक्सार्ट एप्लीकेशन में। यहाँ पे आपको रिसाइज पे टैप कर देना है और यहाँ पे मैं जो डिजिट लिख रहा हूँ आपको भी वो डिजिट लिख देना है। तो मैं अभी लिख रहा हूँ टू एट नाइन सिक्स, तो आपको वो लिख देना है और कर देना है रिसाइज। इससे जो है आपकी फ़ोटो की क्वालिटी जो है वो बढ़ जाएगी। अब दोस्तों हमें चले जाना है एडजस्ट पे और यहाँ से हम जो है हल्की सी जो है ब्राइटनेस को बढ़ा लेंगे और यहाँ से जो है अभी मैं ब्राइटनेस को हल्की सी कम कर रहा हूँ, कॉन्ट्रास्ट को हल्का सा हम बढ़ा लेंगे, क्लैरिटी को भी हम हल्का सा जो है वो बढ़ा लेंगे, आ, लेकिन हम एकदम फोर या फिर फाइव के आसपास बढ़ा लेंगे। अब जो है हम सेचुरेशन को भी बढ़ा लेंगे, तो सेचुरेशन को हम कर देते हैं सिक्सटीन, अब कर देना है हमें डन। अब दोस्तों यहाँ पे हमें चले जाना है ऐड फ़ोटो में और यहाँ से हमें ऐड कर देना है अपना फ़ोटो, जिस फ़ोटो की हमें करनी होगी एडिटिंग। तो यहाँ से मैंने अपना फ़ोटो ऐड कर दिया है। एंड गाइज अब हमें इस फोटो को फुल कर देना है। अब हमें चले जाना है कटआउट के वाले ऑप्शन पे और यहाँ से हमें आउटलाइन को ड्रॉ कर देना है, जिससे कि हमारा जो है फ़ोटो अपने बैकग्राउंड से हो जाएगा रिमूव। सो गाइज यहाँ पे हम मैंने कर दिया है बिल्कुल परफेक्टली क्लियर और अब हमें कर देना है डन। एंड गाइज अब जो है हमारा फ़ोटो का जो बैकग्राउंड था वो एकदम परफेक्टली जो है रिमूव हो चुका है और आधा जो है इसमें से मैंने मैन्युअली भी किया है, जो कि अब जो है ऑटोमेटिकली नहीं हो सकता। सो गाइज अब जो है हमें यहाँ से अपने फ़ोटो को एकदम परफेक्टली सिलेक्ट कर देना है और एडजस्ट कर देना है अपने बैकग्राउंड के हिसाब से, और जैसा हमारे फ़ोटो का पोज होगा उसी तरीके से हमारा जो है बैकग्राउंड के हिसाब से अपना फ़ोटो एडजस्ट होगा। तो अब हम इरेज वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे एंड यहाँ से जो है हमारा बैकग्राउंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क नज़र आ रहा है और बैकग्राउंड और जो है हमारा ओरिजिनल बैकग्राउंड और हमारा बैकग्राउंड जो है वो मैच नहीं हो रहा, तो इसीलिए हमें जो है इसके ओपेसिटी को हम हल्का सा कम कर लेंगे, जिससे कि अभी आपको दिखाई दे रहा होगा अभी हमारा जो बैकग्राउंड है वो एकदम परफेक्टली मैच हो चुका है। एंड गाइज अब यहाँ पे भी हम और थोड़ी सी पीएनजी को ऐड करेंगे, जिससे कि हमारा फ़ोटो एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें चले जाना है ऐड फोटो में और सिलेक्ट कर देना है इस वाली पीएनजी को। इसकी लिंक मैं आपको दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। सो गाइज यहाँ से आपको चले जाना है स्क्रीन वाले ऑप्शन पे और इस पीएनजी को एकदम ऐसे सेट करना है जिससे कि हमारा फ़ोटो जो है एकदम ओरिजिनल लगने लगे। तो यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से सेट कर दूँगा जिससे कि हमारा बैकग्राउंड जो है कुछ उसी तरीके का जो है इफ़ेक्ट हमारे फ़ोटो में भी नज़र आए और हमारा फ़ोटो जो है वो बैकग्राउंड से मैच हो जाए।
सो गाइज अब जो है हमारा पीएनजी जो है हमें एकदम परफेक्टली मैच कर देनी है। तो मैंने यहाँ पे परफेक्टली मैच कर दिया है, अब मैं कर दूंगा डन। अब दोस्तों यहाँ पे हमें थोड़ा सा इरेजर इरेज पे चले जाना है और यहाँ से हमें हल्की सी ओपेसिटी को कम कर देना है और यहाँ से एक आध ब्रश मार देना है, जिससे कि हमारा बैकग्राउंड है वो मैच हो जाएगा। एंड गाइस अब हमें यहाँ से चले जाना है फिर से ऐड फोटो में और एक और पीएनजी को लेके आनी है और इस पीएनजी को जो है हम अपने हैंड्स में एकदम परफेक्टली एडजस्ट कर देंगे, जिससे कि ये एकदम ओरिजिनल लगेगी। सो गाइज अब हम इसकी हल्की सी जो है साइज़ को बढ़ा लेंगे और यहाँ पे अब जो है एकदम परफेक्ट लग रहा है हमारा फ़ोटो। एंड गाइज हम चले जाएंगे अब यहाँ से इस पीएनजी को सिलेक्ट करके हम चले जाएंगे इरेज वाले ऑप्शन पे और यहाँ से हम जो है अपने हैंड से हल्का सा ऐसा इरेज कर देंगे जिससे कि वो एकदम रियलिस्टिक लगे। तो यहाँ से हम साइज़ को कम कर लेंगे और कुछ इस तरीके से इरेज कर देंगे जैसे कि अभी मैं कर रहा हूँ। सो गाइज आपको भी सिंपली वैसे ही इरेज कर देना है और यहाँ से हमारा जो है एकदम परफेक्टली हो चुका है इरेज और हम अब कर देंगे डन। सो गाइज अभी आपको दिखाई दे रहा होगा, तो अब हम ओपेसिटी को बढ़ाएंगे और अब आपको एकदम परफेक्ट दिखाई दे रहा होगा जैसा कि रियल होता है। एंड गाइज अब हमें यहाँ से चले जाना है, फिर से एक और पीएनजी को ऐड कर लेना है। अब हमें यहाँ से चले जाना है ब्लेंड मोड पे और कर देंगे हम स्क्रीन। अब दोस्तों इस ओम को जो है हम अपने टी शर्ट के ऊपर लगा देंगे, एक ऐसे जैसे कि वो एकदम ऐसे लगे कि हमारे टी शर्ट में ही पहले से वो ओम की प्रिंट है। सो गाइस मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, एकदम परफेक्ट दिखाई दे रहा है हमारा फोटो। एंड अब हमें फिर से चले जाना है ऐड फोटो में और इस वाली पीएनजी को ऐड कर देना है। एंड इस पीएनजी को हम जो है अपने हैंड पे एडजस्ट कर देंगे कुछ ऐसे, जिससे कि ऐसा लगे कि हमारे हैंड में वो पहले से ही उस तरीके का बैंड हमने लगा रखा है। तो अब जो है ये भी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा और ये भी लग चुका है हमारा। सो गाइज इसकी हम जो है हल्की सी साइज़ को कम ज़्यादा कर लेना है अपने हैंड के हिसाब से और अब हम कर देंगे डन। अब दोस्तों हम फिर चले जाएंगे ऐड फोटो में और एक और पीएनजी को कर लेंगे ऐड, जो कि है अपनी आ, ये वाली। सो गाइज इस पीएनजी को ऐड करके हम जो है एकदम परफेक्टली लगा देंगे, जिससे कि ये जो तिलक है वो अपना एकदम रियलिस्टिक लगे। तो अब जो है ये तिलक भी हो चुका है बिल्कुल परफेक्टली एडजस्ट। अब हम फिर से यहाँ से और थोड़ा सा तिलक की साइज़ को कम कर लेंगे और अब हम कर देंगे डन। अब दोस्तों हमें यहाँ से एक और पीएनजी को कर देना है ऐड, तो इसके लिए हम फिर से चले जाएंगे ऐड फोटो में और यहाँ से इस नमः शिवाय वाली पीएनजी को जो है ओम नमः शिवाय वाली पीएनजी को कर देंगे ऐड और इसे हम जो है अपने बैकग्राउंड के एकदम ऊपर लगा देंगे, जिससे कि ये काफ़ी अच्छी दिखाई देने लगे।
तो इसकी साइज़ को हम हल्का सा बढ़ा रहे हैं और ओके सो इतनी साइज़ जो है इसकी बहुत बिल्कुल सही दिखाई दे रही है। अब हमें कर देना है डन। अब दोस्तों हमें फिर से चले जाना है ऐड फोटो में और उसी वाली पीएनजी को ऐड कर लेना है जिस पीएनजी को हमने पहले ऐड किया था। सो गाइस इस पीएनजी को हम जो है ब्लेंड कर देंगे और इसे कर देंगे स्क्रीन। सो गाइस ये पी इस पीएनजी को हमने जो है रोटेट किया है जिससे कि हमारा ऊपर की साइड भी कुछ वैसा ही वाइट वाला इफेक्ट जो है लगने लगे और इसकी जो है ओपेसिटी को हम हल्का सा कम कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ से हमें चले जाना है ड्रॉ टूल पे और सिंपली इस फोटो को सेव कर देना है अपनी गैलरी पे। सो गाइस अब जो है हमने अपने फ़ोटो को तो एकदम परफेक्टली एडिट कर दिया है, लेकिन हमें इस फोटो की जो है कलर को एडजस्ट करना होगा। इसके लिए हमें लाइटरूम ऐप को ओपन कर देना है और अपने फ़ोटो को ओपन कर देना है। अब हम इस लाइटरूम ऐप को ओपन करके हम जो है अपने फ़ोटो के एक्सपोजर को हल्के सा बढ़ा लेंगे, जिससे कि हमारे फ़ोटो में जो वाइट इफेक्ट है वो और थोड़ा आने लगे। और इसे हमें एकदम कम बढ़ा लेना है, ज़्यादा नहीं बढ़ाना। और अब हम थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट को भी बढ़ा लेंगे। और अब जो है हम चले जाएंगे अपने नेक्स्ट वाले टूल की ओर। और, अब हम यहाँ से जो है हल्का सा वाइब्रेंस को हमें थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ाना है और वाइब्रेंस को हम जितना बढ़ाते हैं उतना हमारा फ़ोटो जो है काफ़ी अच्छा लगने लगता है। अब हम टेम्परेचर को और थोड़ा कम कर लेते हैं और यहाँ जिससे कि वो जो कूल वाला इफेक्ट है वो उस तरीके का हमारा फ़ोटो दिखाई देने लगे। अब हमने जो है टिंट को भी हल्का सा कम कर लेना है। टिंट को कम करते ही आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा हमारे फ़ोटो जो है वो बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है और हमारा बैकग्राउंड जो है, बैकग्राउंड के जो कलर्स है और फ़ोटो के कलर्स है वो बिल्कुल मैच हो रहा है और जिससे कि ये फ़ोटो जो है रियलिस्टिक लगने लगा है। अब दोस्तों हमें यहाँ से चले जाना है मिक्स टूल पे। तो यहाँ पे आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा मिक्स टूल, उसे हमें टैप कर देना है। अब हम चले जाएंगे रेड वाले ऑप्शन पे। तो रेड की यू को हम जो है ज़्यादा कम करके देख लेना है। तो मैं जो है इसकी यू को कम रखूँगा, तो हम जो है हल्का सा कम कर लेंगे जिससे कि रेड थोड़ा सा अच्छा लगने लगे कलर, और इसकी सैचुरेशन को हम जो है बढ़ा लेंगे। अब दोस्तों हम चले जाएंगे ऑरेंज वाले ऑप्शन पर, तो हम टैप कर देते हैं ऑरेंज पे और यहाँ से हम जो है ऑरेंज की यू को भी वैसे ही कम करके और ज़्यादा करके देख लेना है और जैसा अपने फ़ोटो के हिसाब से परफेक्ट लगे वह उतना हमें जो है एडजस्ट करके रखना है। तो इसकी यू को हम जो है बढ़ा लेंगे और इसका सैचुरेशन को भी हम बढ़ा लेंगे, जिससे कि हमारा जो फ़ोटो में जितने भी ऑरेंज कलर है उसकी सैचुरेशन बढ़ जाए। अब दोस्तों हमें यहाँ से चले जाना है येलो कलर पे और येलो कलर की जो है यू को हम हल्का सा ज़्यादा कर लेंगे और सेचुरेशन को थोड़ा ज़्यादा कर देंगे। अब हम चले जाएंगे ग्रीन वाले ऑप्शन पे, तो ग्रीन जो है अपने फ़ोटो में काफ़ी कम है, तो हम कितना भी इस पर चेंजेस करें तो अपने फ़ोटो में कोई चेंजेस होने वाले नहीं है। अब जो है मेन बात आती है ब्लू की, तो जो कि स्काई स्काई ब्लू की, तो हम जो है इसकी स्काई ब्लू के यू को जो है एकदम से कम कर देंगे और सेचुरेशन को बढ़ा लेंगे, तो अब हमारा फ़ोटो में काफ़ी अच्छा इफेक्ट दिखाई दे रहा है। अब हमें जो है ब्लू का करना है, तो ब्लू को भी हम वैसे ही थोड़ा सा कर लेंगे, सेचुरेशन को इसकी सेचुरेशन को हम हल्का सा बढ़ाएंगे और यू को हल्का सा कम कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ से हमारा जो फ़ोटो में पर्पल कलर तो नहीं आया लेकिन हमारे फ़ोटो में जो है पिंक कलर है। तो पहले तो मैं इस ब्लू को परफेक्टली एडजस्ट कर देता हूँ, जिससे कि हमारा फ़ोटो हमारे जो जैकेट ब्लू कलर का है वो जैकेट और जो पीछे का बैकग्राउंड है उन दोनों का कलर मैच हो जाए। तो अब जो है थोड़ा थोड़ा मैच हो चुका है अपने जैकेट का कलर और जो है बैकग्राउंड का कलर। और आपको भी ऐसा करना है कि आपके फ़ोटो में जो जो कलर्स आते होंगे उन सभी कलर्स को जो है एडजस्ट करके देख लेना है, यू को और सेचुरेशन को, और फिर जो है आपका फ़ोटो जो एडिट होगा वो बिल्कुल परफेक्ट होगा। अब हम यहाँ से जो है सबसे पहले तो विग्नेट इफेक्ट डाल देंगे, जो कि वाइट कलर का विग्नेट इफेक्ट हम अपने फ़ोटो में डाल देंगे, जिससे कि हमारा फ़ोटो काफ़ी बढ़िया दिखाई दे रहा है और आपको भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। एंड आपको यहाँ पे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये कि ये फ़ोटो जो है वो एडिटेड है। तो अब हम जो है क्लैरिटी को बढ़ा लेंगे और हमें जो है शार्पनेस को भी हल्का सा बढ़ाना पड़ेगा। तो क्लैरिटी को हम थ्री टू फोर के आसपास हमें रखना है और विग्नेट को हमने थर्टी फोर कर दिया है और शार्पनिंग को भी हम जो है three to five to ten के आसपास हम जो है रख देंगे। और यहाँ पे मैंने शार्पनिंग को रखा है फोर। तो अब हमने जो है शार्पनिंग को एडजस्ट कर दिया है सिक्स को सिक्स पे, और नॉइज़ रिडक्शन को भी हम बढ़ा लेंगे, जिससे कि जो है अपने फ़ोटो थोड़ा सा अच्छा लगने लगे। अब हमारा फ़ोटो बिल्कुल परफेक्टली हो चुका है एडिट। अब हमें सिंपली शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस पे टैप कर देना है। सो गाइस, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.